बहुत ज़्यादा लड़के लड़कियाँ मेकअप कोर्स इसीलिए नहीं कर पाते हैं बिकॉज़ आजकल बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो चुका है। Makeup, professional makeup courses are so expensive guys nowadays. It's like मतलब लाइक ऐसे ग्राफ जा रहा है, राइट? बट अगर हम, हमारे पास पैसे नहीं हैं, हम अपना ड्रीम पूरा कैसे करें? ये सबसे पहला क्वेश्चन तो यही आता है। If I want to be a makeup artist and I have no money, so what can I do? हम अपना पाथ चेंज कर देंगे, पर अब से नहीं, क्योंकि मैं देने वाली हूँ आपको free professional makeup classes on my this channel, जो कि जिसका नाम है Har Kaur super beauty hack. So welcome to everyone. If you want to learn makeup in detail as a professional, अगर आप प्रोफेशनल मेकअप आर्टिस्ट बनना चाहते हैं तो आपका मेरे चैनल पे सब स्वागत है गाइस। और अगर आपने मेरे चैनल को ऑलरेडी सब्सक्राइब करके रखा है, so thank you so much. If you are new to my channel, so subscribe my channel, hit the bell icon to receive notifications of my upcoming videos. And also guys, जो भी प्रोफेशनल मेकअप की हम यहाँ पे बात करेंगे वो आपको प्रॉपर डिटेल में बताया जाएगा, ताकि आपको किसी और से सीखने की ज़रूरत ही ना पड़े। And today is the first day, and first day हम बेसिक स्टार्ट करेंगे। बेसिक आ जाता है हमारा skin care. जब तक आप अपनी स्किन के टाइप को नहीं समझोगे, skin care को नहीं समझोगे, तब तक आप मेकअप आर्टिस्ट कभी बन ही नहीं सकते हैं। जब आप जिस चीज़ पे आपको आर्ट करना है, जब भी हम फाइन आर्ट करते हैं तो फाइन आर्ट के लिए अलग पेज होते हैं, अलग अलग पेजेस आते हैं, अलग अलग शीट्स आती हैं, अलग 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 पेंसिल्स आती हैं। तो कोई भी चीज़ है, कोई भी आर्ट है, कोई भी चीज़ आपने सीखनी है तो उसके लिए सबसे पहले हमें अंडरस्टैंड करना पड़ता है जो शीट पे हम ड्रॉ करेंगे वो शीट कैसी है, वो शीट का टेक्सचर कैसा है, वो शीट के ऊपर रंग कैसे निकल के आएगा और कौन सा रंग आएगा। तो इसके लिए सबसे पहले जो बेस हमारी स्किन है, हमें हमें अपनी स्किन को समझना है कि स्किन की टाइप क्या है, हमारी एज क्या है। अगर आप चाइल्ड हैं, अगर आप चाइल्ड पे बड़े वाला मेकअप करोगे तो उस बच्चे की स्किन तो ख़राब होगी ना, राइट? तो इसके लिए सबसे पहले अपनी स्किन को समझिए। And most of the persons पैसे वेस्ट करते हैं अपनी स्किन को अंडरस्टैंड करने के लिए स्किन टेस्ट करवा के, राइट? स्किन टेस्ट आप घर पे भी कर सकते हैं, स्किन टेस्ट स्किन टेस्ट आप अपने क्लाइंट को बता सकते हैं अगर उसको नहीं पता कि उसकी skin type कौन सी है, राइट। अब हर कोई बोलता है कि मेरी सेंसिटिव स्किन है। फर्स्ट बात कर लूँ मैं एक जेन्युइन, इसको मैं अलग से टाइप में क्यों नहीं लेके आ रही हूँ वो भी मैं आपको बताती हूँ। जो सेंसिटिव स्किन है it's not a type, right. Sensitive skin जो है वो आपका ऑयली में भी हो सकता है, वो आपका कॉम्बिनेशन में भी हो सकता है, वो एक टेक्सचर में आएगा, ठीक है। आपकी स्किन सेंसिटिव है, वो ऑयली में भी सेंसिटिव हो सकती है, वो ड्राई में भी सेंसिटिव हो सकती है। स्किन जो इजीली किसी चीज़ को रिएक्ट कर दे, है ना, किसी प्रोडक्ट को बहुत जल्दी उसके ऊपर इफ़ेक्ट हो रहा है, वो स्किन जो होती है ना, एलर्जीज जिसको जल्दी हो जाती हैं, वो स्किन सेंसिटिव कहलाई जाती है। वो किसी टाइप में नहीं आता है guys. If I am talking about first oily skin, तो जब भी आपने सुबह मॉर्निंग उठ के सबसे पहले आपने एक टिश्यू पेपर ले लेना है, आपने टिश्यू पेपर लेना है, वेट नहीं ड्राई टिश्यू पेपर लेना है। एंड जैसे ही आप सो के उठोगे आपने उस टिश्यू पेपर को ओपन करके अपने फेस के ऊपर लगा लेना है। लगाने के बाद आप देखोगे अगर तो वो उस पर पूरा ऑयल स्प्रेड हुआ, it means you have oily skin. बस इतना ही काम है ऑयली स्किन को पहचानने का, ठीक है। If you have dry skin तो आपका टिश्यू पेपर जो है वो टोटली ड्राई रहेगा, कहीं पे भी उसके ऊपर ऑयली नहीं आएगा, ठीक है। तो it means you have dry skin. फिर आ, अगर आपके टिश्यू पेपर के ऊपर टी जोन एरिया में ऑयल आ रहा है, चीक्स आपके ड्राई हैं, it means you have combination skin. Yes, it means you have combination skin. अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा लाइट लाइट सा, मतलब कुछ भी नहीं है, लाइट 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 हल्का हल्का सा, उस पर थोड़ा थोड़ा सा कहीं कहीं पे ऑयल आ रहा है, it means you have normal skin. So sensitive skin किसी में भी नहीं आती है। So this is how we test our skin. इतना इजी था अपनी स्किन को टेस्ट करना, ठीक है। अब इसके लिए कभी भी दोबारा टेस्ट मत करवाना एंड इस चीज़ को आपने अच्छे से याद करना है। बहुत इजीली याद हो गया ना स्किन टाइप्स, जिसको याद हो गया वो कमेंट सेक्शन में डन ज़रूर लिख दे। एंड अब हम बात करेंगे skin care की। Skin care before makeup बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आप skin care प्रॉपर नहीं करोगे तो आपको makeup के बाद एक्ने का प्रॉब्लम, क्लोज पोर्स का प्रॉब्लम, ओपन पोर्स का प्रॉब्लम, फाइन लाइंस, रिंकल का प्रॉब्लम, आपका makeup अच्छे से नहीं होगा अगर आपका skin care अच्छे से नहीं है, ठीक है ना। अगर आप जब भी हम फाइन आर्ट करते हैं, जब भी हम शीट पे कलर कर देते हैं या हम दीवार पे भी कलर करते हैं, सबसे पहले हम उसका बेस लेते हैं, उसको बेस प्रॉपर उसका करते हैं, उसके बाद हम उसके ऊपर कलर छोड़ते हैं। तो यही चीज़ हमारी स्किन के लिए है। हमारी जो स्किन है उसके ऊपर हमारा पहले skin care प्रॉपर होना चाहिए, ठीक है। अब जो skin care है वो दो टाइप का है। होगा आपका before twenty four hours skin care and also दूसरा होगा आपका जस्ट बिफोर मेकअप। आज हम बात करेंगे twenty four hours before skin care या फिर ट्वेल्व आवर्स बिफोर भी आप उसको कर सकते हैं। तो uh, कई लोग जो ब्राइड्स होती हैं उनके ऊपर तो फेशियल करा जाता है, ठीक है। अगर आप फेशियल करते हैं, अगर कोई ब्राइड है उसके ऊपर आप फेशियल कर सकते हैं, ब्लीच कर सकते हैं, बट अगर कोई पार्टी वेयर है या क्लाइंट के ऊपर करना है या आपने खुद करना है तो उसके लिए आप सो skincare को हम स्टार्ट करते हैं। Skin care स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले हमें बिफोर क्लेंजिंग हमारे हमारे फेस पे जो भी मेकअप रेजिड्यू है हमने उसको क्लेंस करना है एंड हमने देन फेस क्लेंजिंग करनी है विद योर फेस वॉश. आप फेस वॉश यूज़ कर सकते हैं या वेट वाइप्स यूज़ कर सकते हैं। फेस क्लेंस करने के बाद स्किन को एक्सफोलिएट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। स्किन को एक्सफोलिएट हम इसलिए करते हैं क्योंकि जितने हमारे वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है जिनको, एंड ऑल्सो जिनके क्लोज पोर्स हैं, राइट, तो जिनके फेस के ऊपर बहुत ज़्यादा डेड स्किन सेल्स होते हैं उनको रिमूव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपके वो डस्ट डर्ट फेस से क्लीन नहीं होगा तो उससे मेकअप आपको साइड इफ़ेक्ट देगा, आपके फेस के ऊपर एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम आ सकती है। तो गाइज़ आप माइल्ड जो एक्सफोलिएटर आते हैं आप उनको यूज़ कर सकते हैं। अगर वॉलनट एप्रिकॉट की बात करूं तो वो सिर्फ उसी एरिया पे यूज़ करो जहाँ पे आपको ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स हैं। बाकी फेस के ऊपर आपको हमेशा माइल्ड एक्सफोलिएटर ही यूज़ करने होते हैं। कभी भी वो हार्श वाले जो आते हैं वो नहीं यूज़ करने होते हैं। और बहुत ही हल्के हाथों से आपने बहुत जेंटली क्लेंस करना है अपने फेस को, स्किन को एक्सफोलिएट करना है। आप इसको टू से फाइव मिनट कर सकते हैं। अगर आप फिफ्टीन डेज़ के बाद कर रहे हैं तो आप फाइव मिनट्स कर लीजिए। अगर आप वीक के बाद स्किन को एक्सफोलिएट कर रहे हैं तो आप टू मिनट्स ही सफिशिएंट है। टू मिनट्स के लिए स्किन को एक्सफोलिएट कीजिए, अपने फेस को क्लेंस कीजिए। अब आपकी जो स्किन है वो प्रॉपर क्लेंस हो चुकी है, डस्ट डर्ट जो है वो बाहर आ चुकी है। So third step is face pack. Face pack apply करना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फेस पैक अगर आपकी ड्राई स्किन है तो मैं आपको क्रीमी जो फेस पैक आते हैं आप वो अप्लाई कर सकते हैं। डी ए वाई अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आप मिल्क क्रीम यूज़ कर सकते हैं या मिल्क जो कच्चा दूध रॉ मिल्क होता है वो ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी ऑयली स्किन है तो मैं आपको जो जेल बेस पैक आते हैं ना फेस पैक, आपको वो यूज़ करने चाहिए। आप बेसन यूज़ कर सकते हैं एंड ऑल्सो आप मुल्तानी मिट्टी का पैक अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके ऑयल को खींच लेता है एंड आपकी स्किन को थोड़ा सा ड्राई कर देता है। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो मेकअप करने के बाद ऑयल बहुत ज़्यादा छूटता है। अगर आप ऐसा पैक अप्लाई करोगे कि जो आपके ऑयल को खींच दे तो आपकी स्किन का बैलेंस बनेगा एंड आपका मेकअप जो है वो काला नहीं पड़ेगा एंड आपका मेकअप बहुत अच्छा होगा। तो ये करने के बाद आपने अपना नाइट क्रीम लगा के अप्लाई करके सो जाना है। आपने अपने फेस को दोबारा फे फेस वॉश से वॉश नहीं करना है। अपने लिप्स को ज़रूर लिप्स स्क्रब करना, लिप्स को मॉइस्चराइज़ करना, ये ज़रूरी आ जाता है, ठीक है। एंड अगर मैं आइज़ की बात करूँ तो आइज़ को भी सूथन काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आइज़ के ऊपर आप ठंडा ठंडा पानी डाल सकते हैं, उसको कोल्ड थेरेपी दे सकते हैं। अगर ये नहीं तो आप आई क्रीम से अच्छे से मसाज कर सकते हैं। सो गाइज़ ये था आज का वीडियो। तो मिलेंगे हम अपनी सेकंड क्लास में, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी just before skin care doing makeup. तो बिफोर मेकअप जो हम skin care करेंगे वो हम सीखेंगे उसमें। तो ये क्लास यहीं पे मैं समाप्त करती हूँ। मिलती हूँ मैं अपनी नेक्स्ट क्लास में। I hope ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रही होगी, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। सो, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना एंड ऑल्सो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में नए skin care के साथ। Till then bye.